चैनल का निर्माण किया है। पहले मैं अपने गुरु मानता हूँ, मेरे से छोटे हैं वो, वाराणसी के हैं वो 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 वीडियो बनाते थे। जाती ना, जब मैं छः महीने किसी की वीडियो देख देख कर फंसा हुआ हूँ, अभी भी दो तीन कंपनी ऐसी हैं, एक तो डीलिस्ट होगी उसके अंदर से जो मैंने ली थी, और दो तीन कंपनी फंसी हुई। अब आप कहोगे सर आपको इतनी नॉलेज थी तो आपके पैसे क्यों फंस गए? आप मुझे कहोगे ये बात? में तो हम बहुत वो करते हैं भैया, नहीं यहाँ से बाल नहीं कटाऊंगा वहाँ से बाल कटाऊंगा, वो सही काटता है गलत काटता है, नहीं भैया नहीं चाय नहीं पीऊँगा भैया मोटापा बढ़ जाएगा भैया बीमारी आ जाएंगी, नहीं भैया भैया मैं ये नहीं खाऊंगा चटपटा के मसले हों, उसके मसले इसके मसले हों, और वो चीज़ें हमारे सामने आ रही हो, तब भी हम उस कंपनी के अंदर सोच रहे हो बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा, नहीं कुछ अच्छा निकल जाएगा, तो भैया बीसीजी जैसे मामले हो जाए पूछो, वो तो पहले ही बड़ी है भैया।
भैया एनसीएल खाऊंगा। किसी से ना पूछो।
देखो सर, अगर हमारी दया दृष्टि अलग तरीके से बाजार को देखने की हो जाएगी, वाकई लाजमी मैं कह रहा हूँ, इससे अच्छा कोई बिजनेस नहीं है। ऊपर जो रणनीतियाँ हैं वो सबको पता है। ऐसी ऐसी कंपनियों में जो बड़ी बड़ी कंपनियों उसमें उसमें होता कुछ नहीं है कि आप सोचो कोई आपको कुछ और बता देगा। भैया जिस रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में आप किससे क्या पूछ लोगे, वहाँ तो शेयर आपको लेना है, बैठना है, मौके की तलाश करनी है। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है sarthak Bazar Se। आज बात करेंगे सर अडानी पावर की, बात करेंगे आर पावर की फिर से, और बात करेंगे एक नए शेयर की जिसकी मैं पहली बार वीडियो बना रहा हूं। मेरे ज्वाइन मेंबर ने मुझे काफ़ी दिनों से इसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था और वाकई मैंने ये देखा कि ये कंपनी जो है बहुत अच्छा वर्क करती है, जिस कंपनी का नाम है वरुण बेवरेज। देखो सर, सबसे पहले इन गतिविधियों को समझना ये चाहिए कि जब हम अच्छी अच्छी कंपनी के बारे में देखते हैं कि भैया वो हमारे लिए कुछ अच्छा है या नहीं है, तो सबसे पहले उसको जो संचालित कर रहा है उस कंपनी के ऊपर जो अपनी मार्गदर्शन, उसके जो एमडी, सीईओ और जो उनके संस्थापक होते हैं, जो भी उस कंपनी से जुड़े हुए व्यक्ति होते हैं, उनकी तरफ आपकी प्रतिक्रिया को देखकर उस कंपनी को देखना है। आप इन्फोसिस जैसी कंपनी के बारे में एनालाइज करने के लिए कहोगे या एल एंड टी के बारे में, लार्सन एंड टर्बो जो इतनी बड़ी कंपनी है उसके बारे में, या कुछ ऐसी कंपनी जैसे रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में, टाटा ग्रुप, इन सारी कंपनियों के जो मालिक हैं उनकी तरफ एक बार आप दया दृष्टि डालें, क्योंकि जब कोई कंपनी इतनी हाई लेवल पर पहुंच जाती है तो उसको संचालित करने वाले की चीज़ों को फिर देखना पड़ता है। अब जब भी ऐसी ऐसी कंपनी जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं उसके ऊपर एनालाइज करना मान लो फिर कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि उसका काम सबको पता है, उसके ऊपर ऊपर जो रणनीतियां हैं वो सबको पता है। ऐसी ऐसी कंपनियों में जो बड़ी बड़ी कंपनियों उसमें उसमें होता कुछ नहीं है कि आप सोचो कोई आपको कुछ और बता देगा। भैया जिस रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में आप किससे क्या पूछ लोगे, वहाँ तो शेयर आपको लेना है, बैठना है, मौके की तलाश करनी है।
भाई रिलायंस इंडस्ट्री भी कोई एक हाई लगाता है, फिर वो अपना एक लो भी लगाता है, फिर बीच में आपको ख़रीदने के मौके भी मिलते हैं, किसी को निकलने के मौके मिलते हैं। वो तो कारोबार अलग पैसे कमाने का हो गया। पर आप अगर चाहो कि रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में कुछ अलग से पता लग जाए, भैया नहीं। जो कंपनी होती है जिनके ऊपर न्यूज़ आती है, जैसे अभी आर पावर के ऊपर आई है, इसमें होती है एनालाइज। जैसे gtl infra के ऊपर वीडियो आई है, इसके अंदर होती है बचाने वाली एनालाइज, है ना। बड़ी बड़ी कंपनियों के ऊपर भी जब भी कोई न्यूज़ आती है फिर उस पर होती है एनालाइज। जैसे HDFC bank में अभी हाल ही में निगेटिव न्यूज़ आई थी, तब मैंने उसकी न्यूज़ को भापा और आपको बता दिया था भैया टेंशन की जरूरत नहीं है, देश की बड़ी कंपनी, तो वो एक एनालाइज होती है। उसके अलावा आप कुछ और नहीं जान सकते उसके अंदर। अब ये जो लेवल के शेयर होते हैं ना, जैसे स्टील सेक्टर हो गया, पावर सेक्टर हो गया, ये इनके ऊपर होती है एनालाइज, क्योंकि वहाँ हम सेक्टर को जान रहे हैं। पर आप अगर कहने लग जाओ कि भाई इन्फोसिस के ऊपर कुछ विशेष बता दो, भैया कोई नहीं बता सकता, वो तो आपको पता है कि कंपनी अच्छी है, वो तो आपको लेकर बैठना है। समझ रहे बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि जब हम बड़ी बड़ी कंपनी की तलाश करते हैं, वहाँ आप किसी से ना पूछो, वो तो पहले ही बड़ी है भैया। देखो सर, अगर हमारी दया दृष्टि अलग तरीके से बाजार को देखने की हो जाएगी, वाकई लाजमी मैं कह रहा हूँ, इससे अच्छा कोई बिजनेस नहीं है। और गुमराह जितना ज़्यादा हम दूसरों के टारगेट में होते जाएंगे, उतना ज़्यादा हम कहीं ना कहीं फंसते जाएंगे। कल भी आपके लिए deep search 6 में एक वीडियो मैंने बनाई थी कि सचिन तेंदुलकर के जैसे जो भी खिलाड़ी काम करने की सोच रहे हैं वैसे वो कर नहीं पाते, उनसे अलग करेंगे, उनसे ज़्यादा करेंगे या उनसे कम, उनके जैसा नहीं कर सकते, उनका लड़का भी उसके उनके जैसा काम नहीं कर सकता। तो फिर ये जो टेलीग्राम में बड़े बड़े लोग आपको कहते हैं ज्वाइन कर लो, मैं आपको ये कर दूँ, तो वो आपको करवा देंगे। तो छोटी सी बात आपको समझनी चाहिए, आपको रणनीतियाँ समझनी है, चीज़ें समझनी है, करना ना करना वो आपकी गतिविधियाँ हैं, किसी और की नहीं हो सकती। इसलिए कोई आपको कहता है कि वो आपको प्रॉफिट करा देगा, ये करा देगा, वो सब झूठ बोल रहे हैं आपसे। तो चीज़ों को जिस दिन समझते जाओगे उस दिन आपको अच्छा होना लग जाएगा। देखो सर, मैं आपको फिर बता दूं कि रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर अगर आपको वीडियो बनाओ तो आपको तो उसके बारे में पहले ही सब कुछ पता है, भैया शेयर यहाँ ये सब कुछ है, उसके अंदर कौन सी खूबियाँ निकल कर आएंगी। बात तो वहाँ पर होती है जो कंपनी फंसी हुई होती है या अलग अलग चीज़ें होती है, उस पर होती है एनालाइज, या फिर किसी चीज़ के सेक्टर को हमें जानना होता है तो उस पर गतिविधियाँ आपको डालनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अपनी लाइफ में तो हम बहुत वो करते हैं, भैया नहीं यहाँ से बाल नहीं कटाऊंगा, वहाँ से बाल कटाऊंगा, वो सही काटता है गलत काटता है, नहीं भैया नहीं चाय नहीं पीऊँगा भैया मोटापा बढ़ जाएगा, भैया बीमारी आ जाएंगी, नहीं भैया भैया मैं ये नहीं खाऊंगा, चटपटा नहीं खाऊंगा। ये लाइफ में करते हैं हम चोचले। भैया मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि अगर आप हष्ट पुष्ट हैं, चाहे आप चाय पी लो, चाहे आप मीठा खा लो, चाहे कुछ खा लो, और अगर आप उसको मेंटेन करके एक्सरसाइज कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, कुछ भी फ़र्क पड़ने वाला आपको नहीं है।
दादाजी मेरे सौ साल से ऊपर थे, चटपटा खाते थे। मेरे पापा बिल्कुल चटपटा खाते हैं, एक भी बीमारी नहीं है उनके अंदर। ये सब कहने की बात है भैया, किसी को चाय से एलर्जी हो गई, उसे एसिडिटी हो गई, उसने न्यूज़ बना दी कि ये हो जाएगा चाय से वो हो जाएगा, उसको थी, दूसरों को कोई है वो। मैं तो पाँच सात चाय तो मैं ही डेली पीता हूँ। चीज़ों को समझो, सबका शरीर अलग अलग है, सबकी भावना अलग अलग है। तो जो हम चोचले करते हैं अपनी लाइफ में, ये नहीं करूँगा वो नहीं करूँगा, उससे ये हो जाए इससे हो जाएगा, तो जब हम शेयर बाजार में पैसा लगाते हैं तो तब क्यों नहीं सोचते आप? तब भी हमें सोचना है कि हमारा पैसा चटपटा लग रहा है, ये वो लग रहा है, ये चाय ये वो लग रही है, सब चीज़ सोचनी है आपको। फिर तो हम दूसरों की बातों में आ जाएंगे कि पचास रुपये जाएगा जी जीटीएल। कल जीटीएल के ऊपर मैंने आपके लिए एक अच्छी एनालाइज की है, उसको अगर समझो वो पॉजिटिव भी है और कुछ लोगों के लिए वो निगेटिव भी है। निगेटिव उनके लिए है जो करोड़पति बनना चाह रहे हैं, पॉजिटिव उनके लिए जो सोच रहे हैं भैया कुछ तो हो जाएगा, कुछ तो हो जाएगा, फिर थोड़ा बहुत पैसा लगाना है। सारी चीज़ें आपके पास है भैया। उसके अंदर जो इतने सारे डीआईज है ना gtl infra में, उन्होंने पैसा दे रखा है और एक ही बैंक ने काफ़ी ज़्यादा स्टेक ले रखा है। वो कभी भी अपना पैसा अलग चीज़ों के साथ है, पहले भी आया था कि भैया लोन के द्वारा ये सारी चीज़ें, तो समझने वाली चीज़ों को जो पहले समझ जाएगा वो वो फ़ायदे में रहेगा, रहेगा नहीं रहेगा फ़ायदे में। तो जब हम ऐसी कंपनी के पीछे पड़ जाएं जहां एनसीएलटी के मसले हों, उसके मसले, इसके मसले हों, और वो चीज़ें हमारे सामने आ रही हो, तब भी हम उस कंपनी के अंदर सोच रहे हो बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा, नहीं कुछ अच्छा निकल जाएगा, तो भैया बीसीजी जैसे मामले हो जाएंगे। बीसीजी के ऊपर हुआ क्या था सर? देखो, के ऊपर भी किसने कड़े नियम बनाई थे, किसने निगरानी करी? सेबी ने करी थी। किस लिए? उन्होंने भी कुछ अपनी बैलेंस शीट के ऊपर उधर उधर कर रखा था मामला। क्या हुआ था? इस्तीफे देने पड़ गए थे। आज शेयर कहाँ है? मैनेजमेंट खराब था ना, तो मैनेजमेंट निकलते ही वो चीज़ें अब अच्छी हो जाएंगी क्योंकि वो रिजल्ट अपना प्रस्तुत करेगा। फिर कहाँ से कहाँ तक आ गया है? यही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि सेबी ने अनिल अंबानी के ऊपर जो एक पेनल्टी लगा दी 25 करोड़ की, और अन्य के ऊपर भी लगाई है, तो यहाँ से आपको एक चीज़ समझना है कि ये सेबी ने किया है, मैंने और आपने नहीं किया है ये। और सेबी ने कुछ नियम देखे होंगे, कुछ देखा हो भाई धांधली चल रही है, और मामला क्या है? ऋण का मामला है, पैसों की हेरा फेरी का मामला है। और किसने पकड़ा है? सेबी ने पकड़ा है ये। और इसी तरीके का मामला सेबी ने बीसीजी में भी पकड़ा था। समझ रहे हो आप बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? पाँच साल के लिए बेदखल कर दिया बाजार से। चीज़ों को समझो। और ये भी कहा है कि सूचीबद्ध कंपनी के अंदर वो निदेशक के पद पर नहीं रह सकते। ये कितनी बड़ी बात है, ये सेबी ने अपने स्टेटमेंट में कहा है। ये कुछ लोगों को छोटी न्यूज़ लग रही होगी, देखो सर संभलने को तो मंडे को कुछ हो जाए, हल्का सा ऊपर जाए नीचे जाए, कुछ भी हो, पर हम बात कर रहे हैं सेबी, क्योंकि सेबी जांच करता है भैया। Security exchange board of India यानी कि सेबी देखता है धांधली कहाँ चल रही है, कौन, यहाँ छोटा बड़ा कुछ नहीं है।
तो ये सेबी ने किया है ये मामला। अब हम क्या करें? कुछ लोग कहते हैं भैया, कुछ लोग जो कहते हैं ना अब हम क्या करें, तो उनको पहले समझना चाहिए कि जो चीज़ तेज़ी के चीज़ों के साथ आ रही है, जो मैं भी आपको समझा रहा हूँ, कुछ अच्छे लोग भी आपको समझा रहे हैं, जो अभी थर्मल पावर वाली नागपुर वाली चीज़ों के साथ चीज़ें भाग रही थी, वहाँ पर भी बिल्कुल चीज़ों के साथ आपको समझाया था। तो इतनी अच्छी नॉलेज मैं आपको दे रहा हूँ भैया, मुझे अगर ये नॉलेज पहले मिल जाती ना, जब मैं छः महीने किसी की वीडियो देख देख कर फंसा हुआ हूँ, अभी भी दो तीन कंपनी ऐसी हैं, एक तो डीलिस्ट होगी उसके अंदर से जो मैंने ली थी, और दो तीन कंपनी फंसी हुई। अब आप कहोगे सर आपको इतनी नॉलेज थी तो आपके पैसे क्यों फंस गए? आप मुझे कहोगे ये बात? भैया शुरुआती तौर था मेरा, मैं 2020 के अंदर आया हूँ यहाँ पर, वो भी मामा के लड़के ने मुझे मिल गया था बस अचानक से। तो जब मैं छः महीने में संभल गया फिर इस चीज़ से, मैंने भैया नहीं कहानी अलग है। क्या करा फिर मैंने, पहले खुद एनालाइज करी है, पहले खुद थोड़े बहुत चीज़ें मैंने पैसे कमाए हैं, फिर जाके चैनल का निर्माण किया है। पहले मैं अपने गुरु मानता हूँ, मेरे से छोटे हैं वो, वाराणसी के हैं वो, वो वो वीडियो बनाते थे और मैं उनके वीडियो में कमेंट करता था कि कल को ये हो जाएगा, परसों ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, यहाँ से निकल जाओ, वहाँ से निकल जाओ, और जो जो मैं लिखता था वैसे वैसे हो जाता था। उन्होंने कहा कि अपना नंबर दो, अब भी वो मेरे से जुड़े हुए हैं, मैंने उनको अपना नंबर दिया। उन्होंने मुझे कहा कि आप जो कह रहे थे वो, वो होता जा रहा है, आप कैसे बताते हो ये चीज़? मैंने भैया एनालाइज कर रहा हूँ मैं अब। कह रहा आप भी चैनल बनाओ, थोड़ी सी बता रहा हूँ मैं आपको मैं क्यों यूट्यूब में आया। मैंने कहा भैया मुझे कौन देखेगा। मैंने जैसी वीडियो बनानी शुरू करी सर, मेरा एक सब्सक्राइबर दो सब्सक्राइबर ऐसे बढ़ते गए, तो मुझे हौसला सा आ गया। उस वक्त ये हुआ कि मेरे घर वाले, मेरी वाइफ अपने मायके में, मेरे घर वाले दिल्ली में, और मैं अकेला पूरे घर में, तो मुझे मौका मिल गया वीडियो बनाने का। तो तब से एक जर्नी स्टार्ट हो गई, लक होता है कि आना है, तो तब से मैं संभल गया और तब से ही आपको समझा रहा हूँ मैं, है ना। तो पहले जो चीज़ें हो जाती हैं उसको हमें भूलना चाहिए, वो शुरुआती तौर थी हमारी। अब जो मैं चीज़ें आके एनालाइज कर रहा हूँ वो आप और मैं साथ बैठ के एनालाइज कर रहे हैं। ये नहीं सोच रहा हूँ कि मैं आप कहीं और बैठे हो, मैं सोच रहा हूँ कि मैं भी आपके जैसा ही हूँ, तब जाके मैं आपके लिए एनालाइज कर रहा हूँ। तो सूचीबद्ध कंपनी के अंदर निदेशक नहीं रह सकते, ये बहुत बड़ी न्यूज़ है, इसे आप समझ नहीं रहे हो। दूसरा, जो भी उनके शेयर तेजी के संकेत थे सारे लोअर सर्किट की तरफ बढ़ते हुए देखने को मिले। अब ये मसला कैसे चीज़ों के साथ होगा, तो ये तो भैया अब सेबी की तरफ से बताई जाएंगे। और अगर कोई भी व्यक्ति ये पूछे सर आर पावर में अब क्या करें, तो भैया आर पावर के अंदर आपको देना पड़ेगा अब संयम। अब तो जो भी करेगा सेबी करेगा और ये अनिल अंबानी जी करेंगे। तो जब चीज़ें तेज़ी की तरफ होती है तभी हमें समझना पड़ता है। तो वो नियम है कि भैया नहीं, अपनी लाइफ में चाय नहीं पीऊँगा, बाल वहाँ कटाऊँगा, तो इसलिए मैं आपको वो चीज़ें आसान तरीक़ों से समझाता हूँ। और कुछ भोले लोग कहते हैं भैया ज्ञान बांट रहा है, मुझे बांटो ऐसा ज्ञान, मैं सुनूंगा ऐसा ज्ञान। तो चीज़ों को जिस दिन हम नहीं समझेंगे भैया बहुत अलग चीज़ें हो जाएंगी। तो आर पावर से भैया थोड़ा सा शांति रखो और देखो कि आगे जाकर अब क्या होता है। तो समझना चाहिए हमें। तो भैया अपनी चीज़ों को समझो। तभी मैंने शुरुआती तौर पर बड़ी बड़ी जो कंपनियां होती हैं ना उनके अंदर एनालाइज करनी कुछ बड़ी बात नहीं होती है। वहाँ तो बताना होता है ये ये तो भैया है, होल्ड ही करना है वहाँ तो चीज़ों को।
और जो छोटी मोटी कंपनियां होती हैं अलग अलग चीज़ों की तरफ होती हैं, या बड़ी कंपनी के अंदर भी कुछ अलग चीज़ें हो रही हैं, उसे समझना पड़ता है हमें। तो वो गतिविधियों के साथ मैं वीडियो बनाता हूँ, इसे आपको समझ कर चलना पड़ेगा। देखो सर, सबसे पहले जी क्यू जी पार्टनर जो है राजीव जैन, जो यूएस से बेस्ड है, वहाँ से ये अपना संचालन करते हैं। इंडिया के अंदर इनकी जो अब बड़ी रणनीति है वो अडानी ग्रुप में लगी पड़ी है। अच्छा, ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने अडानी ग्रुप को बुरे वक्त पे संभाला, और इनके अंदर ऐसी उज्ज्वलता किस लिए आई कि जब हिंडनबर्ग ने अडानी ग्रुप के अंदर जनवरी 24 को इस तरीके से, यानी 24 जनवरी 2023 को इस तरीके से जो इल्ज़ाम लगाए थे, उसकी वजह से उनका शेयर प्राइस कंपनियों का इतना गिरा, और वहाँ पर एक मसीहा के तौर पर नजर आए जिसका नाम है जी क्यू जी पार्टनर। तो जी क्यू जी पार्टनर ने ऐसा क्या देखा अडानी ग्रुप में कि आज उनकी वैल्यू जो है ना इन्वेस्टमेंट की, वो हो गई है करीब अस्सी हजार करोड़ की वैल्यू हो गई है, और अभी भी वो अपनी वैल्यू को बढ़ाते जा रहे हैं। और सबसे ज़्यादा उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है अडानी पावर में। तो यानी कि अडानी पावर जो ताप विद्युत की वजह से कंपनी है और अपनी क्षमता के अंदर और कंपनी का अधिग्रहण कर रही है, जो दिवालिया कंपनियां हैं, तो अपनी क्षमता को बढ़ा रही है। और वो इसलिए भी बढ़ा रही है कि सरकार 80 गीगावाट ताप से जोड़ना चाहती है, ताप ताप विद्युत को और 80 गीगावाट जोड़ना चाहती है 2031-32 तक। और वहाँ पर भी अडानी ग्रुप ने कहा था कि वो भी अपनी क्षमता को करीब 30 गीगावाट तक के बढ़ा देगा। तो अभी अगर हम चीज़ समझें कि अडानी पावर की अभी बिजली की परिचालन क्षमता कितनी है, तो करीब 15,850 मेगावाट है, जो करीब करीब 15.85 गीगावाट की बैठती है। और इसको ती, और इसको 30 गीगावाट कब करेगा ये? दो 2030 के बाद तक। तो कब करेगा? जब ये किसी किसी कंपनी का अधिग्रहण करेगा। चीज़ों को समझो आप। और सबसे ज़्यादा अडानी पावर के अंदर कौन इन्वेस्टमेंट करके बैठा है? बड़ा संस्थागत निवेशक कौन बन गया है? जी क्यू जी पार्टनर राजीव जैन। और जिनका अडानी पावर के अंदर अब स्टेक हो गया है सात पॉइंट तिहत्तर परसेंट का। अच्छा, उन्होंने अभी अंबुजा सीमेंट के अंदर भी अपने स्टेक को बढ़ाया है, जब उनका स्टेक 1.3% था, अब उन्होंने इस स्टेक को करीब 1.8% और बढ़ा लिया है। और अब अंबुजा सीमेंट के अंदर जी क्यू जी पार्टनर का 3.1% का स्टेक हो गया। अभी न्यूज आई थी ना कि अडानी पावर या अंबुजा सीमेंट से स्टेक बेच, तो ये वो जी क्यू जी पार्टनर आ रहे हैं भैया। क्या दिख रहा है इन्हें अंबुजा सीमेंट में? अंबुजा सीमेंट का अगर राजा किसी को बनना है तो अडानी ग्रुप को बनना है, यानी कि गौतम अडानी जी को बनना है। तभी तो दक्षिण की तरफ पेना जो एक सीमेंट कंपनी है, दस हज़ार करोड़ रुपए तक करीब का अधिग्रहण अभी सफल हुआ है उनका, तो उससे भी अपनी क्षमता को ये मिला रहे हैं।
चीज़ों को जिस दिन समझ में आ गया ना भैया, बड़े बड़े लोगों की रणनीतियाँ बहुत अलग तरीके से, मैं जो वीडियो बनाता हूँ ना भैया, इसको बारीकी से कोई समझ ले। अगर किसी को खरीदने बेचने की चीज़ें तो होती नहीं है, लेकिन कोई बारीकी से अगर एक बार समझ ले तो वाकई लाजमी मैं कह रहा हूँ भैया, धोखा नहीं खा सकता कभी भी। कोई आपको धोखा नहीं दे सकता जब तक कि मैं हूँ आपके साथ। मैं आपको इतनी सी एक बात बता रहा हूँ। तो जब हम कहते हैं कि टारगेट में हमें काम करना नहीं, खरीदने बेचने वाली चीज़ों को हमें समझना ही नहीं है, हमें तो काम समझना है। तो जी क्यू जी पार्टनर अस्सी हज़ार करोड़ की वैल्यू लेकर बैठ गया भैया, और हम डर रहे हैं यार ये अडानी पावर, अडानी ग्रीन ये हो गया, अडानी टोटल गैस बढ़ ही नहीं रहा है, adani energy solution नहीं बढ़ रहा है, अडानी ग्रीन एनर्जी नहीं बढ़ रहा है, हम हम उस टेंशन में लगे पड़े हैं और वो अपने इन्वेस्टमेंट को इतना बड़ा कर लिया है। एल आई सी जो है बाहर करीब साठ हज़ार करोड़ रुपए तक के शेयर है उनके, उसके पास, एल आई सी के पास, जिसको विपक्ष ने कहा था कि भैया कहाँ फंस गया अडानी ग्रुप में। अडानी ग्रुप में अगर कोई फंसा है ना तो आप और हम फंसे हैं, जो पहले बड़े बड़े ऊपर लेकर बैठे थे और बाद में हिडनबर्ग की वजह से लॉस में काट कर निकल गए। वैसे मैं तो इसमें तो प्रॉफिट में ही हूँ, ये तो बता रहा हूँ, मैं तो एक चीज़ बता रहा हूँ आपको। मैं तो अभी इनकी नज़र पड़ी है, जब से हिडनबर्ग आया था उसके बाद से नज़र पड़ी है मेरी तो अडानी ग्रुप में, और उससे पहले जो पड़ी थी वहाँ तो हमने बहुत कम में शेयर लिए थे अडानी पावर के, करीब नाइन्टी सेवन रुपीज़ में। तो चीज़ों को अगर हम जिस दिन समझते गए सब कुछ अच्छा हो जाएगा हमारे। एक न्यूज़ निकल कर आई थी कि अडानी पावर जो है अनिल अंबानी की स्वामित्व वाली जो पहले कभी थी, दिवालिया प्रक्रिया से गुजर रही है, उसको अधिग्रहण करने के लिए जो नागपुर में 600 मेगावाट का थर्मल पावर प्लांट जो है उसको अधिग्रहण करने की चीज़ों के साथ न्यूज़ आई। वहाँ से आर पावर तेजी के संकेतों के साथ भागा। वहाँ पर आर पावर की उम्मीदें नहीं लगानी थी आपको, अडानी पावर की लगानी, लेकिन अडानी पावर ने उस दिन से गिरना शुरू करा। तो जो चीज़ अच्छी होती है ना भैया, पहले गिरती है वो। और अगर ये अडानी पावर बेकार होता तो जी क्यू जी पार्टनर सबसे बड़ा निवेश करके क्यों बैठता? सबसे पहले तो एक साइकोलॉजी आप यही डेवलप कर लो अपनी, समझ गए। एक तो नागपुर वाला थर्मल पावर वाली बात चल रही है, दूसरा एनसीएलटी जो हैदराबाद है उन्होंने लैंको पावर का अधिग्रहण करने की मंजूरी अडानी पावर को दे दी है। अब ये लैंको का जो छत्तीसगढ़ में इनका जो थर्मल पावर है प्लांट है वो करीब 600 मेगावाट का है। अब 600 मेगावाट का, ये 600 मेगावाट का नागपुर वाला अगर जुड़ता है तो 1200 मेगावाट जुड़ जाएगा और इनको 30 गीगावाट तक के करना है। और अभी कितना है इनके पास, 15,850 मेगावाट तक की इनकी क्षमता है। इसको बढ़ाएंगे भैया। देखो एक चीज़ बताऊँ मैं आपको, एक प्लांट है उसकी क्षमता 20,000 मेगावाट की है और अगर किसी को 20,000 मेगावाट को 40,000 मेगावाट करनी है तो क्या उसी से होएगा या वो या दूसरा प्लांट करना पड़ेगा? और अडानी ग्रुप इतना भैया स्मार्ट है, वो पहले खरीद रहा है दिवालिया कंपनियों को। तो दिवालिया की तरफ जब नज़र जाती है तो वहाँ दिवालिया से कंपनी जो बिक रही है ना, जो जिसकी बिक रही है उसको नहीं फ़ायदा होता, जिसको फ़ायदा होगा जो खरीद रहा है।
तो इन्होंने करीब लैंको पावर का जो एनसीएलटी से मंजूरी मिल गई अधिग्रहण का, तो वो है 4101 करोड़ का लिया है इन्होंने, और जितनी भी देनदारियां करीब होगी, जितनी भी 15,000 करोड़ की दे, उसको भी स्वीकार कर लिया है। एक चीज़ बता रहा हूँ, उतनी हो सकती है। तो मेन तो ये चीज़ है कि लैंको पावर को जोड़ना और अपनी क्षमता को बढ़ाना। अच्छा, ये लैंको पावर है भैया परिचालन में है और इसने पावर ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड के माध्यम से, उनके प्लेटफॉर्म के माध्यम से बिजली खरीद समझौते जो हैं मध्य प्रदेश और हरियाणा में कर चुके हैं, पहले ही चल रहे हैं इनके, किसके? लैंको पावर के। अब वो किसके अधीन हो जाएंगे? अडानी पावर के। जिस दिन चीज़ों को आप समझना शुरू कर दिए भैया, मैं आपको बता दूं, आधे से ज़्यादा लोग तो आपको यूट्यूब में बना रहे हैं, आधे से ज़्यादा लोग तो यूट्यूब में सिर्फ हवा हवा में बातें कर रहे हैं। यहाँ दिखा दूँ किसको क्या पता कल क्या हो जाएगा, कुछ नहीं पता। चीज़ों को समझो, जब तक आप चीज़ों को नहीं समझ पाओगे तो कुछ नहीं समझ में आएगा। तो यहाँ पर अडानी पावर दो चीज़ों से मजबूत हो रहा है, एक तो अधिग्रहण जिस तरीके से कर रहा है, तीन वजह से हो रहा है। दूसरा ये है कि सरकार के लक्ष्य जो 80 गीगावाट, उसके अंदर अपनी भी कह रहा है भैया 30 गीगावाट मैं भी जोड़ूंगा। वो तब जोड़ा है जब इस तरीके से अधिग्रहण वो करेगा और अपनी क्षमता को बढ़ाएगा। फिर ये बांग्लादेश की तरफ भी और अपना ये जी क्यू जी पार्टनर सबसे ज़्यादा निवेश करके बैठा है। तो चीज़ों को जिस दिन समझ में आ जाएगा उस दिन सब कुछ अच्छा हो जाएगा। तो एक शेयर है वरुण बेवरेज। अब ये शेयर इतना अच्छा है कि इसमें तो हमेशा आपको ग्रोथ दिखेगी, पर फिर भी जिस तरीके से ये हाई लगाता है फिर लो लगाता है, वहाँ पर क्या होता है, फिर टारगेट निकल कर आते हैं, क्या होता है वहाँ। अब काम कंपनी तो सही कर रही है, जो उतार चढ़ाव चल रहे हैं उसमें आप और हम पैसा गंवा रहे हैं या कमा रहे हैं, ये चीज़ समझो। कंपनी को देखते हो तो फिर निवेशित रहना पड़ेगा क्योंकि इस तरीके की ये कंपनियां हैं। और अगर देखते हो भाई समय समय पर हमें प्रॉफिट चाहिए तो फिर आपको वो उससे भी पैसा कमाना है, क्योंकि भाई समय पर भैया प्रमोटर भी बेच रहे हैं, समय में एफ आईज भी बेच रहे हैं, समय में डी आईज खरीद रहे हैं, समय में पब्लिक खरीद रही है। तो जब ये चीज़ें होती हैं तो पैसों का लेन देन हो रहा है और इसी काम के लिए तो आप और हम आए हैं भैया, गंवाने को आए हैं, पैसे कमाने आए हैं। तो इसलिए जब भी आपको लगे भैया मुझे प्रॉफिट आ रहा है, आप किसी और से पूछने के बजाय खुद से पूछ लो मैं क्यों आया हूँ यहाँ पर, काम क्या करने आया हूँ। क्या 2000 का शेयर को मैं 3000 देखूं या फिर 2000 में से कुछ प्रॉफिट ले लूं? और अगर मुझे 3000 में देखना है तो फिर वो 2000 को फिर आपको 1500 में भी देखना है। ये तो खुद से बात करनी है आपको, खुद से समझना है। तो वरुण बेवरेज जो कंपनी है, जिस तरीके से पेय पदार्थ होते हैं, पीने वाले पदार्थ होते हैं, उसके पर काम करती है और बॉटलिंग के लिए भी काम करती है और शीतल पेय जो होता है उसके लिए भी ये कंपनी काम करती है।
सबसे बड़ा एक पॉइंट जो है इसके अंदर यह है पेप्सिको। अब पेप्सिको ब्रांड की फ्रेंचाइजी सबसे बड़ी किसके पास है भारत में? वरुण बेवरेज के पास है, जिसके अंदर आपको देखने को मिल गया सेवन अप देखने को मिल जाता है, पेप्सी का ब्रांड देखने को मिल जाता है आपको, माउंटेन ड्यू देखने को मिल जाता है, और दूसरा आपको इस तरीके से जो जूस बनाती है एक पेप्सिको कंपनी ब्रांड के तहत वो देखने को या शीतल पेय देखने को मिल जाते हैं। तो ये कंपनी जो माउंटेन ड्यू जैसी कंपनियां, मरिंडा जैसी कंपनियां आपको तो चारों तरफ देखने को मिलती होगी। आपको प्यास लग रही है तो आपके दिमाग में याद है भैया मरिंडा पी लूँ यार, या सेवन अप पी लूँ, वो ज़्यादा टेस्ट अच्छा है इसका, माउंटेन ड्यू पी लूँ या कुछ पानी पी लूँ। तो वो पेप्सिको जो ब्रांड है वो इस कंपनी की जान है। तो यहाँ आपको समझना, जब तक कि ये पेप्सिको की बड़ी फ्रेंचाइजी लेकर बैठा है तब तक कि ये कंपनी बेस्ट, और ये तो बेस्ट होगी क्योंकि उसके लिए तो वो अच्छा काम कर ही रहा है। कंपनी का मार्केट कैप करीब 2 लाख करोड़ तक के ऊपर पहुंच गया है। सर आप समझे यहाँ पर कि ये किस लिए काम करती है, किस चीज़ के लिए काम करती है। जो भी ये पेप्सिको की जो बड़ी फ्रेंचाइजी लेकर बैठी है, जिसके अंदर ये पेय पदार्थों का निर्माण करती है या बोटलिंग का निर्माण करती है या पैकेजिंग का किसी का भी निर्माण करती है, तो उसके अंदर जो ये तो बनाती है, उसके अंदर जो ट्रेडमार्क लगता है वो पेप्सिको का लगता है, यानी कि पेप्सिको के द्वारा वो चीज़ें बेची जा रही है। तो अपने आप में कंपनी वैल्यूबल हो गई है। अभी गोरखपुर में इन्होंने अभी एक शीतल पेय, यानी कि पानी, जो ठंडा पानी होता है, ठंडा तो तब होगा जब फ्रिज में रखेंगे, जो पानी होता है शीतल पेय बोलते हैं पानी को, तो उसकी भी इन्होंने निर्माण शुरू किया है गोरखपुर में अभी अप्रैल 2024 में। तो जब हम शेयरों की नॉलेज रखते हैं तो उसकी हर एक बारीकी हमें समझनी पड़ती है। बहुत छोटा सा मकसद समझ लो कि जो इस, इस ब्रांड की इसके पास फ्रेंचाइजी है वो लाजमी अच्छा है। अब इससे ज़्यादा तो इसकी एनालाइज हो ही नहीं सकती, क्योंकि अगर आप सोचो कि सर ये कल कहाँ जाए परसों कहाँ जाए, उसके लिए बैठे हैं बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म, वो दे रहे हैं टारगेट। एक टारगेट निकल कर आगे इसके अंदर अट्ठारह सौ चालीस रुपये के हैं, तो वो तो टारगेट आपको खुद समझने हैं, वो पूरे होंगे या उससे ऊपर जाएंगे। मैंने तो आपको काम समझाया इसका। दो लाख पाँच हज़ार पाँच सौ छियासी करोड़ की मार्केट कैप हो गई है इसकी अभी हाल ही में, यानी कि इसकी जो काम है बढ़ रहा है। अन्य देशों के अंदर भी ये अपनी चीज़ों को करता है। फ्रेंचाइजी है भैया काफ़ी बड़ी चीज़ों समझो आप। दूसरा अगर इसका अगर हम हाई देखें सत्रह सौ सात रुपये का हाई है, आठ सौ अट्ठाईस रुपये का लो है। देखो अगर कंपनी के अंदर हम काम की अंदरूनी चीज़ों को देखें तो वहाँ पर जो शेयर प्राइस ऊपर नीचे हो रहे हैं उसके हिसाब से इस कंपनी को अगर आप नज़र रख रहे हो तो वो गलत है। कंपनी की अंदरूनी चीज़ है वो बहुत मजबूत है। अब आठ सौ अट्ठाईस का लो है तो भैया कुछ ना कुछ रणनीतियाँ हुई होंगी, कुछ न्यूज आई होंगी, कुछ अलग अलग चीज़ें हुई होंगी, कुछ एफ आईज ने बेचा, कुछ डी आईज ने, अलग अलग चीज़ें हुई होंगी। तो ये शेयर प्राइस मैंने आपको पहले बता दिया भैया, हर बंदा कहीं ना कहीं से कमाता है। कमाने वाले बंदे तो रिलायंस इंडस्ट्री से भी कमा रहे हैं, तो वो तो उतार चढ़ाव इसके अंदर चलते ही जाएंगे। अब 1840 के तो आगे इसके अंदर टारगेट, अब ये सारी चीज़ें, अभी शेयर करीब इसका चल पंद्रह सौ बयासी रुपये का इस टाइम शेयर चल रहा है, तो उतार चढ़ाव हो ही ना सर इसके अंदर, ये आपको समझना है। जून 2023 में कंपनी ने करीब 5,611 करोड़ की सेल्स की और 1,005 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट कर दिया। कंपनी ने अपनी साल दर साल सेल्स को बढ़ाया है। जून 2024 में 7,197 करोड़ की सेल्स कर दी और प्रॉफिट कंपनी ने बारह सौ बासठ करोड़ का किया है। तो कंपनी की सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ की तरफ है। दूसरा अगर इसके अंदर हम प्रमोटर देखें तो जो थोड़े से कम हुए हैं, जून का डाटा बता रहा हूँ, जो बासठ पॉइंट सड़सठ परसेंट का है। एफ I इस कंपनी के अंदर हैं जो करीब पच्चीस पॉइंट बत्तीस परसेंट के हैं। डी I इस कंपनी के अंदर है चार पॉइंट चौवन परसेंट के, पब्लिक कंपनी के अंदर करीब सात पॉइंट परसेंट के है। भैया ये उतार चढ़ाव जो भी शेयर होल्डिंग के पैटर्न में सब अपने पैसे की चीज़ों के साथ हैं। दूसरा शेयर प्राइस ऊपर नीचे है, वहाँ पर भी ट्रेडिंग के हिसाब से चीज़ें हैं, तो लाजमी वो चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इसका सही है, दूसरा कैश फ्लो भी कंपनी का सही है, तो जिस तरीके से कंपनी वर्क कर रही है भैया वो भी सही है। अगर रिजर्व की बात करें तो 7,928 करोड़ का रिजर्व और उधार कंपनी में करीब 6,761 करोड़ का है। तो वरुण बेवरेज जो एक कंपनी है हमारे इरादों से होल्ड करने की दिशाओं के साथ है। देखो सर, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं इसकी वीडियो बना रहा हूं तो मैं इसको कह रहा हूं खरीद लो या बेच लो, ये आपकी सबसे बड़ी गलती हो जाएगी। कल मैंने कैंपस के ऊपर आपके लिए एक वीडियो बनाई है, कैसी लगी आपको? यहाँ पर तो नहीं बताया ना कि भैया खरीदना बेचना है। इसी तरीके से वरुण बेवरेज को मैंने एक चीज़ बताई कि जब इसके पास पेप्सिको का नाम जुड़ा हुआ है तो लाजमी उसके जो ब्रांड को आप खुद ही एनालाइज कर लो कि उसके ब्रांड है कैसे, तो उस विषयों के साथ है, यानी कि खरीदूंगा या एकदम से मुझे पैसा बन जाएगा। ये ब्रेकआउट ब्रेकआउट के चक्कर में हम बिल्कुल भी नहीं पड़ते कि लोग कहते हैं भाई यहीं से ऊपर जाने शुरू कर देगा। जब काम समझ में आया था ना भैया, ऑटोमेटिकली खुद ही आपकी दिशा इंद्रिया बोलती हैं कब शेयर चलेगा। शेयर तो कुछ लोग तो ऐसे हैं शेयर को देखते बताएंगे भैया हाँ ये तो अच्छा शेयर और ये भैया हो जाएगा बढ़िया काम। तो वो दृष्टि आपको खुद ब खुद पैदा करनी पड़ेगी, कोई नहीं बता सकता वो चीज़ आप, है ना। तो वही जब से ये 1990 के दशक से पेप्सिको के साथ ये ब्रांड से जुड़ा हुआ है, तब से इस कंपनी के अंदर अच्छी चीज़ों के संकेत है ना, और अभी तक लगातार कंटिन्यू अच्छे संकेत ही दिख रहे हैं इस कंपनी के अंदर। 2 लाख करोड़ रुपए मार्केट कैप होना, पार होना भैया अपने आप में लाजमी एक अच्छी बात होती है। दूसरा फिर इस तरीके की चीज़ें पेप्सिको के साथ जो उसके ब्रांड है उसके साथ करना, वो भी अलग इसकी चीज़ें हैं। तो आशा करता हूं कि सर वरुण बेवरेज उस शेयर के अंदर आता है जिस कंपनी के अंदर ज़्यादा एनालाइज नहीं कर सकते, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री, एल एन टी, इन जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं उसी कंपनी की तरफ आता है, क्योंकि सब चीज़ आपको पता है।
और अगर कोई बैड न्यूज़ निकल कर आती है, मैनेजमेंट ख़राब होगा, तब होती है उसके अंदर एनालाइज करने वाली चीज़ें, बल्कि होल्ड करने वाली चीज़ें जो हैं वो बनानी पड़ती है आपको खुद ब खुद वीडियो देखकर। तो आर पावर में अब हम क्या करें भैया, तो पहले सोचना था, अब तो सेबी और अनिल अंबानी सोचेंगे उन्हें करना क्या है, हमें तो सिर्फ देखना है कि होता आगे क्या है। जब हम चीज़ें कुछ करते हैं तो उसे पहले पकड़नी पड़ती है, क्योंकि एक किलोमीटर से पचास किलोमीटर के बीच में गड्ढा होता है, वो हमें पता नहीं होता, इसलिए हम एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाते हैं। कभी ना कभी तो हो ही जाएगा ना वो गड्ढा। तो आपको वो चीज़ें समझनी पड़ेगी। मुहावरों की तरह चीज़ें समझाता हूँ तभी हमें वो चीज़ें समझ में आती है। दूसरा, अगर आप समझें कि अडानी पावर के अंदर जीक्यूजी पार्टनर इतना निवेश करके क्यों है, क्योंकि यहाँ पर तो ताप विद्युत जो है 2030 तक अच्छी ग्रोथ के हिसाब से दिख रहा है और सरकार भी अपने लक्ष्य बता रही है। और दूसरा, जिस तरीके से दिवालिया कंपनी का अधिग्रहण करने वाली चीज़ों के साथ है, वहाँ पर भी आपको समझना है ना। अब तो लैंको का क्या है अभी इसने अभी मंजूरी मिल गई है एनसीएलटी की, तो आगे देखते हैं भैया अभी जो नागपुर वाली चीज़ें उसकी न्यूज़ कब निकल कर आती है जो 600 मेगावाट की है। तो आशा आशा करता हूँ कि आज की वीडियो से आपको सब कुछ वो समझ में आ गया हो जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ, आ गया होगा मुझे लगता है। तो किसी भी शेयर के ऊपर जो मैंने वीडियो बनाई है, किसी को भी खरीदने की कोई भी सलाह मेरे चैनल पर बिल्कुल भी नहीं है भैया। मैं आपको इतनी सी एक बात बता दूँ, मेरे लिए आर पावर भी निगेटिव है, आर पावर भी पॉजिटिव है, ये निगेटिव वो निगेटिव सब पॉजिटिव निगेटिव सब चलता है मेरे हिसाब। हमें समझना है कि उस दिशा के साथ हमें वर्क कैसे करना है ना। तो आज से टारगेटों में खोना, जो शेयर के अंदर जल्दी जल्दी से न्यूज़ आ रही है और वो छोटा शेयर है और वो ये कह रहा जा रहा है कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, न्यूज़ आ रही है, फिर उस पर लोग वीडियो बना रहे हैं, बस सबसे पहले उसी से समझ समझ समझना है, वहीं समझना है आपको फिर। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आपके माइंड में ज़रूर बैठ गई होगी। तो सर चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।